हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Wealth Creation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की डेट में इतने सारे इंडिकेटर्स अवेलेबल हैं तो काफ़ी कंफ्यूजन हो जाता है कि हम कौन से इंडिकेटर को यूज़ करें, कौन से को ना करें। तो कुछ पावरफुल इंडिकेटर्स हैं जिनको मैं यूज़ करता हूं, जिनको यूज़ करके मैंने एक, एक स्टॉक में पोजीशन बनाई थी, उसके अंदर थोड़ा सा मुझे प्रॉफिट हुआ, थोड़ा सा नहीं काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ उसके अंदर। तो मैं वही आपको अपनी जो ट्रिक्स है आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि स्टॉक का ट्रेंड कैसा है, मार्केट का ट्रेंड कैसा है।
अभी की बात करें तो मार्केट जो है कंसोलिडेट हो रही है, ना ऊपर जा रही है ना नीचे जा रही है, एक ही रेंज में स्नेक की तरह ऊपर नीचे ऊपर नीचे अभी निफ्टी घूम रही है। लॉन्ग टर्म में देखेंगे, अगर चार्ट पे हम देखेंगे तो मार्केट अप ट्रेंड में है, निफ्टी जो है अप ट्रेंड में है, बुल रन में है निफ्टी। आज की डेट में निफ्टी का चार्ट जो है अपने लाइफ टाइम हाई के थोड़ा पास ही है, थोड़ा करेक्ट किया है उससे। तो मैं सबसे पहले मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करता हूँ कि मार्केट का ट्रेंड कैसा है। अगर मार्केट का ट्रेंड ऊपर की तरफ है तो जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं, जो अच्छे स्टॉक्स हैं, वो भी थोड़ा रैली दिखाते हैं, जैसे मार्केट मूव करती है वो भी थोड़ा ऊपर जाते हैं। लेकिन वहीं अगर मार्केट का ट्रेंड नेगेटिव है, डाउन ट्रेंड की तरफ है, तो उनके अंदर भी हमें डिक्लाइन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि मार्केट का ट्रेंड कैसा है और हमें ये देखना होगा कि स्टॉक का ट्रेंड कैसा है। मार्केट का ट्रेंड तो हमने देखा पॉजिटिव है या नेगेटिव है। उसके बाद हम देखते हैं कि स्टॉक का ट्रेंड कैसा है, क्योंकि अगर हमें बाइंग करनी है तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि मार्केट का मूवमेंट भी अच्छा हो, ऊपर की तरफ हो। क्योंकि अगर हमें बाइंग करनी है तो हम कौन से स्टॉक में बाय करें, और या फिर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है इंटरडे में या सेल करना है स्टॉक को, तो कौन से स्टॉक को सेल करें, तो उसके लिए हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई करना पड़ेगा पहले। उसके बाद हमें समझ आएगा कि हमें आज इंटरडे में क्या ट्रेड लेना है या स्विंग ट्रेडिंग के लिए अगर कोई स्ट्रेटेजी बना के हम वर्क कर रहे हैं, किसी स्टॉक में हम ट्रेड करने जा रहे हैं, तो उसमें हम बाय करें या ना करें। सबसे पहले तो हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं स्टॉक के ऊपर। हम ये देखते हैं कि जिस स्टॉक के अंदर हम पोजीशन बनाने जा रहे हैं वो फंडामेंटली कैसी है, उसके ईयर रिजल्ट को ट्रैक करते हैं, उसकी रेशियो देखते हैं, पीईजी रेशियो, पेग रेशियो देखते हैं, डेट देखते हैं। इन सब चीज़ों को देखने के बाद, बैलेंस शीट को देखने के बाद, कंपनी का बिजनेस मॉडल को एनालाइज करने के बाद, ये सारी डिटेल आपको स्क्रीनर डॉट इन की वेबसाइट पे मिल जाएगी। स्क्रीनर डॉट इन की वेबसाइट पे राइट साइड पे कंपनी के बारे में काफ़ी कुछ लिखा होता है, कंपनी क्या कर रही है। आप इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन को भी रीड कर सकते हैं डिटेल में अगर आप एनालिसिस करना चाहते हैं तो। इन सब चीज़ों को देखने के बाद हम technical analysis करते हैं, चार्ट को रीड करने की कोशिश करते हैं। चार्ट में हम ये देखते हैं कि स्टॉक अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है या साइड वे डायरेक्शन में है। तो बाय पोजीशन बनाने से पहले, किसी शेयर को बाय करने से पहले, कोई पोजीशन बनाने से पहले हम जो है इंडिकेटर को प्लेस करते हैं। इंडिकेटर को प्लेस करके ये देखते हैं कि अभी एट प्रेजेंट स्टॉक तो अप ट्रेंड में है, मार्केट अप ट्रेंड में है, लेकिन स्टॉक के लिए सही लेवल क्या होगा बाय के लिए, वही मैं आज आपको इस वीडियो में समझाऊंगा।
लेकिन कई स्टॉक्स ऐसे भी हैं आज की डेट में मार्केट अप ट्रेंड में है लेकिन वो डाउन ट्रेंड में जा रहे हैं, उन स्टॉक में पोजीशन हम नहीं बनाते। जो स्टॉक अप ट्रेंड में है उन्हीं स्टॉक में मैं पोजीशन बनाता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं स्टॉक का ट्रेंड आइडेंटिफाई करता हूं। उसके लिए सबसे अच्छा टूल्स है वो मैं अपने एक पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, डिस्कस कर चुका हूँ। मेरे जिस भी व्यूअर ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को पहले देखिए, इस वीडियो को यहीं पॉज कीजिए, पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद दोबारा इस वीडियो को देखिएगा, आपको और डिटेल्स में समझ आएगा। तो मेरे जो पावरफुल इंडिकेटर्स हैं जिनको मैं यूज़ करता हूँ, जिनको मैंने यूज़ करके स्टॉक में पोजीशन बनाई थी, तो सबसे पहला मेरा इंडिकेटर है हंड्रेड डे की मूविंग एवरेज। देखो दोस्तों, मार्केट में तीन तरीके के ट्रेंड अवेलेबल होते हैं, या तो ऊपर का या नीचे का या कोई भी ट्रेंड नहीं होता। तो उस वीडियो में मैंने काफ़ी डिटेल में बताया था कि हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को कैसे यूज़ करें, उससे हमें कैसे पता चलेगा कि स्टॉक अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। तो हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को मैं यूज़ करता हूँ। उसके बाद जो दूसरा इंडिकेटर मैंने अप्लाई किया था, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। सपोर्ट हमें किस लेवल पे मिल रहा है उस लेवल पे हम बाय करते हैं, उसके थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस लेके चलते हैं। मैं वो भी अभी आपको बताता हूँ। उसके बाद मैंने अप्लाई किया उसके अंदर स्टॉकेस्टिक, और जो हम स्टॉप लॉस लेते हैं वो ट्रेंड लाइन के नीचे लेते हैं, जहाँ जहाँ पे हमारा सपोर्ट बन रहा होता है, जो अप ट्रेंड में होता है उसके थोड़ा सा नीचे हम स्टॉप लॉस लेके चलते हैं। अगर क्योंकि उस लेवल को तोड़ देगा तो थोड़ा सा नीचे आने की संभावना ज़्यादा होती है। उसके बाद फिर हम देखते हैं रणनीति क्या बनानी है। तो चलिए आइए मैं आपको चार्ट पे बताता हूँ मैंने कैसे किया था ये। तो सबसे पहले मैंने hundred day moving average draw कर ली है। जब भी stock hundred day moving average के ऊपर होता है तो हम कहते हैं अप ट्रेंड में है, अगर नीचे होता है तो हम कहते हैं डाउन ट्रेंड में है। अगर ना ऊपर होता है ना नीचे होता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है तो हम कहते हैं कोई भी ट्रेंड मौजूद नहीं है। तो इसके लिए सबसे पहला मैंने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज से ट्रेंड को आइडेंटिफाई किया, उसके बाद मैंने स्टॉक एस्ट्रिक्स को अप्लाई किया। तो दोस्तों जो स्टॉक अप ट्रेंड में होता है वो उस, उसकी छोटी सी गिरावट पे हमको बाय करना होता है और थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस लेना होता है।
लेकिन कोई भी ट्रेड लेने से पहले आप अपना स्टॉक सिलेक्शन अच्छा रखिए। ये नहीं कि आप ऐरे गहरे किसी उल्टे सीधे स्टॉक में ये इंडिकेटर को प्लेस करें, इस ट्रिक को अपनाएं, क्योंकि क्या है कि अगर आपने स्टॉक अच्छा चुना होगा तो एक तो आपको डर नहीं लगेगा, आपको कॉन्फिडेंस अच्छा आएगा, रात को आप नींद अच्छी आएगी, आपको जब भरोसा होगा कि ये फंडामेंटल इस कंपनी के अच्छे हैं, प्रमोटर अच्छा है, पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और आगे भी अच्छा रह सकता है, तो अगर एक परसेंट अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लेते, वैसे तो स्टॉप लॉस लेना चाहिए, अगर आप नहीं लेते, बिना स्टॉप लॉस के साथ आप काम करते हैं, तो अगर आपकी डिलीवरी भी आ गई तो हफ्ते बाद या महीने बाद या दो चार महीने बाद आप उसको बेच पाएंगे, वो आपके रेट से ऊपर आ जाएगा और आपको अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा।
वहीं स्टॉक सिलेक्शन अगर आपका अच्छा नहीं होगा तो आपके बार बार स्टॉप लॉस ट्रिगर होंगे।
उसके बाद मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी, इनके लो से लो को ड्रॉ कर दिया, पिछले वाले लो को यहाँ से एक सीधा मैंने नीचे को जहाँ पे सपोर्ट लिया इसने, ये हमारा सपोर्ट लेवल है। उसके बाद यहाँ पे भी सपोर्ट लिया इसने, तो यहाँ पे मैंने एक पोजीशन बनाई, सपोर्ट लेवल पे मैंने बाई किया और सपोर्ट लेवल के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस लगा दिया, क्योंकि अगर इस सपोर्ट लेवल को तोड़ देगा तो ये ट्रेंड हो सकता है कि बदल जाए, या हो सकता है कि थोड़ा और नीचे आए उसके बाद ट्रेंड ऊपर बने। तो 100 मूविंग एवरेज के स्टॉक ऊपर चल रहा था और सपोर्ट लेवल के पास आया तो मैंने एक पोजीशन बनाई और कुछ ही टाइम के अंदर मुझे इसके अंदर 15% का रिटर्न मिल गया। दोस्तों हमें क्वालिटी स्टॉक में इन्वेस्ट करना है जो अप ट्रेंड में हो, अपना फंडामेंटल देख के उसके बाद सपोर्ट लेवल पे मैं एक पोजीशन क्रिएट करता हूँ। दोस्तों जो क्रिकेटर होते हैं वो भी एक अच्छी बॉल का वेस्ट वेट करते हैं, जैसी एक अच्छी बॉल आती है तो उसके बाद उसको भेज देते हैं बाउंड्री के बाहर चौका लगा के।
तो दोस्तों स्टॉक मार्केट में भी आपको इसी तरीके से इन्वेस्ट करना है, ये नहीं कि आपको हर रोज ट्रेड लेना ही लेना है। आप कमिटेड ट्रेड कीजिए, आप स्टॉक को करेक्ट होने का इंतजार कीजिए, जब वो करेक्ट करे, डिस्काउंट लेवल पे आए, थोड़ा अपने सपोर्ट के पास आ जाए, तब आप पोजीशन बनाएंगे और उसको कुछ टाइम के लिए होल्ड करेंगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा। अगर आप पहले से ही तैयारी करके रखेंगे, अगर आप जल्दी जल्दी करेंगे कि जल्दी फटाफट अभी के अभी मैं स्टॉक को बाय कर लेता हूँ, कहीं मेरी ट्रेन मिस ना हो जाए, तो उसमें आपको मुनाफा होगा, थोड़ा कम होगा। तो आप इंडिकेटर को लगाइए, इंडिकेटर पे थोड़ा भरोसा रखिए और इंतजार कीजिए वक्त का, सही टाइम का आने का वेट कीजिए। स्टॉक मार्केट करेक्शन हमेशा देती है, हर छह महीने में एक बार अच्छा थोड़ा करेक्शन आता ही आता है, पाँच दस परसेंट का करेक्शन आता ही आता है। वहीं एक दो साल के अंदर निफ्टी क्रैक करती ही करती है, थोड़ा बहुत क्रैक करती ही करती है, पंद्रह बीस परसेंट करेक्शन आता ही आता है। एक लंबी रैली के बाद स्टॉक मार्केट के अंदर करेक्शन ड्यू होता है, थोड़ा बहुत करेक्शन आता ही आता है। उस करेक्शन पे अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की स्ट्रेटेजी को अपनाएंगे और मूविंग एवरेज को यूज करेंगे, मुझे ऐसा लगता है आपको मुनाफा होगा ही होगा अगर आप सही ढंग से काम करेंगे, स्टॉक सिलेक्शन अच्छा रखेंगे। और, और जो आप इंडिकेटर लगा रहे हैं, मैं ऐसा नहीं कहता कि आपने मेरा वीडियो देखा और अभी से आप इंडिकेटर को प्लेस करके ट्रेड ले लें मार्केट के अंदर। आप पेपर ट्रेडिंग करके देखिए, इसको बैक टेस्ट करके देखिए कि ये स्ट्रेटेजी कितना ज्यादा सक्सेसफुल हुई है पास के अंदर। और पास का आप ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखिए, आप पाएंगे कि अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की स्ट्रेटेजी को अपनाएं और मूविंग एवरेज को यूज करें तो आप कि अगर आपने 10 ट्रेड डाले, 10 में से आपके 7 या 8 ट्रेड सक्सेसफुल होंगे, आपको अच्छा खासा हेल्दी मुनाफा होगा उसके अंदर। उसी तरीके से दोस्तों एक और स्टॉक में मैं एग्जांपल लेके आपको समझाता हूँ। मैंने जैसे एचडीएफसी बैंक का स्टॉक लिया है, यहाँ पे मैंने लो से लो को मिला दिया। यहाँ स्टॉक एक अप डायरेक्शन में था। आज की डेट में स्टॉक में थोड़ी करेक्शन देखने को मिली है। अभी की बात करेंगे, पहले पहले को देखते हैं पहले कैसे हुआ। पास्ट का डाटा को एनालाइज करके हम फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं कि जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी होती है उसके अंदर इन फ्यूचर क्या हो सकता है, किस हिसाब का चार्ट बनेगा, ये हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लो को लो को मिला दिया, तो यहाँ पे स्टॉक काफ़ी अच्छे अप ट्रेंड में था। पहले यहाँ पे एक बाई बाई करने का ऑप्शन था, उसके बाद यहाँ पे था एक, उसके बाद यहाँ पे था। तो यहाँ तीन बाई ऑप्शन बाई करने के ऑप्शन हमको मिले। अगर हम बाय करते तो कुछ टाइम होल्ड करते तो काफ़ी अच्छा हमें मुनाफा होता। सौ दिन की मूविंग एवरेज के ऊपर था स्टॉक, स्टॉक जो था अप ट्रेंड में था। तो हमने अगर इस तरीके से कुछ स्ट्रेटेजी बना के वर्क किया होता अच्छे फंडामेंटल स्टॉक में, जैसे कि ये है IDFC bank. IDFC bank institution का फेवरेट स्टॉक है। मैंने काफ़ी सारे म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो को देखा, उसके अंदर देखा है अच्छे नंबर्स में आईडीएफसी बैंक के शेयर उनके पास पड़े हैं। किसी ने पाँच परसेंट अपनी टोटल कैपिटल का, किसी ने आठ परसेंट, किसी ने दो, किसी ने तीन करके इन्वेस्ट किया हुआ है इस स्टॉक को। और ये आईडीएफसी बैंक प्राइवेट सेक्टर का नंबर वन बैंक है, लार्ज कैप स्टॉक है। तो इसके अंदर एट प्रेजेंट हम देखें तो मैंने टेन लाइन ड्रॉ किया है। इसका जो सपोर्ट अगला निकलता है वो निकलता है पंद्रह सौ के पास है। अगर मुझे अभी फ्रेश बाइंग करनी होगी तो मैं पंद्रह सौ के पास इसमें बाय करूंगा और उसके नीचे स्टॉप लॉस लेके चलूंगा। देखिए स्टॉक मार्केट की बात करें तो एक काफ़ी लंबी रैली स्टॉक मार्केट के अंदर आई है कोविड के बाद। अगर कोविड की कोविड की वजह से अगर लॉकडाउन लगता है या फिर कोई और डिजास्टर न्यूज़ आती है जिसकी वजह से मार्केट क्रैश करती है तो स्टॉक हो सकता है इस लेवल से भी नीचे आ जाएगा। लेकिन ये अच्छा स्टॉक है, इसको मैं अपने पोर्टफोलियो में जरूर रखूंगा। मेरे पोर्टफोलियो में है ये स्टॉक और इसको मैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूंगा। मैंने कुछ टाइम पहले ही बाय किया था इसको। तो अभी की मैं बात करूं, लोग फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मैं ये कहूँगा कि आप देख लीजिए इस लेवल के पास एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके बाई किया जा सकता है। बाकी स्टॉक अच्छा है मेरे हिसाब से। अगर मुझे बाई करना होगा तो मैं स्टॉप लॉस नहीं लगाऊंगा, इसको मैं अपने पोर्टफोलियो में रखूंगा इस स्टॉक को। तो दोस्तों सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की स्ट्रेटेजी काफ़ी पावरफुल स्ट्रेटेजी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को हमने देखा, जहाँ पे सपोर्ट ले रहा था स्टॉक वहाँ पे हमने एक बाय पोजीशन क्रिएट की, हमने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को अप्लाई किया और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की लेफ्ट स्ट्रेटेजी को अप्लाई किया। तो हमने ये पाया कि जब भी स्टॉक सपोर्ट लेता है वहाँ से जो अच्छा स्टॉक होता है वहाँ पे बाइंग आनी शुरू हो जाती है स्टॉक के अंदर, स्टॉक अप मूव दिखाता है। कई बार ऐसा भी हुआ है स्टॉक सपोर्ट लेवल के पास आने के बाद वहाँ से भी थोड़ा नीचे आ गया। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आर एस ए स्टॉकेस्टिक को हम यूज़ करते हैं तो कई बार ये फेक सिग्नल भी देता है, लेकिन मूविंग एवरेज जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की जो स्ट्रेटेजी है ये काफ़ी पावरफुल स्ट्रेटेजी है।
और अगर हम हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को भी लगा लें तो हमें पता लग जाएगा कि स्टॉक अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। तो इन सब चीज़ों को रिलेट करके अगर हम काम करें तो हम अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं स्टॉक मार्केट में।
तो दोस्तों, ये वीडियो से मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया था। मैंने आपको उस वीडियो में शेयर किया कि मैंने किस हिसाब से पीछे काम किया था। तो ये ट्रिक फंडामेंटली अच्छे स्टॉक में काम करती है, हर स्टॉक में काम नहीं करती, जो स्टॉक अप ट्रेंड में हो, जिसके अंदर रिजल्ट अच्छे आ रहे हों। तो आप किसी भी शेयर को खरीदने से पहले आप अपनी खुद की स्टडी करें या फिर अपने फाइनेंशियल प्लानर की मदद लें। तो धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।